दोस्तों, फरवरी महीने में बैंगलोर में भारत की तरफ से जो मेगा इवेंट मतलब एरो इंडिया 2023 एग्जीबिशन को रखा गया था, यहाँ पे अमेरिका की तरफ से अचानक अपने दो F-35A फाइटर एयरक्राफ्टों को लाया गया था। हालांकि अमेरिका की तरफ से केवल मात्र F-35A फाइटर एयरक्राफ्ट ही नहीं लाया गया, बल्कि इसके साथ साथ अमेरिका अपने बॉम्बर एयरक्राफ्ट और अन्य एयरक्राफ्टों को भी लाया था। दोस्तों, ये पहला बार ऐसा मौका था जब अमेरिका किसी एक ऐसे देश में F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों को लाया है जो कि F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल नहीं करता है या फिर नेटो अलायंस में नहीं है। पर अचानक से ऐसा क्या हुआ कि अमेरिका के द्वारा F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों को भारत लाना पड़ा। एरो इंडिया 2023 एग्जीबिशन के दरमियान और एग्जीबिशन के बाद भी यही सवाल उठ रहा है कि अमेरिका के तरफ से F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों को भारत में लाने के पीछे मकसद क्या था। और दोस्तों, अब ये मकसद एक तरीके से खुल के सामने आ चुका है। बेसिकली दोस्तों, फरवरी महीने में अमेरिका की तरफ से दो F-35 फाइटर एयरक्राफ्ट को भारत में लाके एक तरीके से भारत के सामने F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों के इनफॉर्मल ऑफर रखा गया था। अमेरिका असल में उस इवेंट के द्वारा भारत के सामने F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों को बेचने का एक प्रयास किया था और अब जानकारी दिया जा रहा है कि इनफॉर्मल प्रयास के बाद अब एक तरीके से फॉर्मल काम भी जल्दी शुरू होने वाला है। हाल ही के कुछ मीडिया रिपोर्टों में खुलासा किया गया है कि दोनों देशों के बीच में अब तक F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर किसी भी तरीके का कोई फॉर्मल बातचीत तो नहीं हुआ है, लेकिन अमेरिका भारत के साथ एक F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों के सेल को लेकर फॉर्मल बातचीत करना चाहता है। हालांकि कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि कुछ लेवल तक अब तक बातचीत हो चुका है, मतलब अनऑफिशियली दोनों देशों के बीच में F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों के बिक्री और खरीदारी को लेके थोड़ा बहुत चर्चा हो चुका है, लेकिन इसे किसी भी तरीके से पब्लिकली प्रकाश नहीं किया गया। अब दोस्तों, ये कोई पहला खबर नहीं है जहां पे अमेरिका के तरफ से इनफॉर्मली भारत के सामने F-35 फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया हो। रिपोर्ट के मुताबिक पहले भी कई बार अनऑफिशियली अमेरिका के तरफ से भारत के सामने F-35 स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा जा चुका है, लेकिन ऑफिशियली कभी भी दोनों देशों के तरफ से इसे एक्सेप्ट नहीं किया गया और ना ही इसे कभी रिजेक्ट किया गया। पर कुछ खबरों में भारत की तरफ से इनडायरेक्टली किसी अन्य देश से फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने के बाद को रिजेक्ट किया गया। हालांकि दोस्तों, जब हाल ही में पार्लियामेंट की एक स्टैंडिंग कमेटी की तरफ से प्रस्ताव के रूप में यह कहा गया कि भारत को off the shelf fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्टों को परचेस करना चाहिए ताकि भारत अपने आवश्यकताओं को पूरा करने के साथ साथ टेक्नोलॉजिकली भी आगे रहे, तब भी ये संदेह बना था कि शायद अमेरिका की तरफ से ऐसा कोई प्रस्ताव रखा गया होगा जिसे लेकर भारत के अंदर सोच विचार किया जा रहा है या फिर चर्चा हो रहा है। हालांकि दोस्तों, भारत जो एस फोर हंड्रेड मिसाइलों को खरीदा है वो अमेरिका के लिए एक बड़ा चिंता का विषय है और भारत को एयरक्राफ्टों के सेल को लेकर ये एक बहुत बड़ा बाधा बन सकता है। पर अब तक दोस्तों इन बाधा को लेकर कभी उस तरीके से चर्चा नहीं हुआ है जिस तरीके से चर्चा होना चाहिए। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो अमेरिका लगातार भारत को अमेरिकी इक्विपमेंटों से लैस करना चाहता है और इवन अमेरिका ये भी चाहता है कि खाली भारत नहीं बल्कि भारत के आसपास के क्षेत्र में भी F-35 fighter aircraft हो और भारत के आस पड़ोस के देश भी इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करें ताकि अगर कभी भविष्य में चाइना जैसे देश के साथ कोई झड़प होता है मतलब लड़ाई होता है तो एयर एसेटों में कोई कॉमनलिटी रहे। और दोस्तों, यहाँ पे पड़ोस के देश का मतलब ये नहीं कि अमेरिका, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान या अफ़गानिस्तान जैसे देशों को F-35 aircraft देना चाहता है, बल्कि यहाँ पे आस पड़ोस के देश का मतलब है साउथ चाइना सी के क्षेत्र वाले देश जिनमें अमेरिका के क्लोज तरीन एलाई कहे जाने वाले देश जैसे कि थाईलैंड, सिंगापुर जैसे देश शामिल है। हालाँकि इस क्षेत्र में कई सारे देश अब तक F-35 fighter aircraft खरीद चुका है, जिन देशों का चाइना के साथ बड़ा डिस्प्यूट है। मतलब भारत भी अगर F-35 fighter aircraft को खरीदेगा तो इन देशों के साथ भारत के एयर एसेट का एक कॉमनिटी रहेगा। दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट की तरफ़ से भारत को कई बार एस फोर जैसे मिसाइल डिफेंस सिस्टमों को खरीदने से रोका गया। बेसिकली अमेरिका इसलिए नहीं चाहता था कि भारत एस फोर खरीदे, क्योंकि अगर भारत एस फोर खरीदता है तो अमेरिका के लिए F-35 जैसे एयरक्राफ्ट देना मुश्किल हो जाएगा। अमेरिका को डर यह है कि एस फोर सिस्टम और F-35 fighter aircraft अगर एक साथ ऑपरेट होता है तो F-35 fighter एयरक्राफ्टों के जो महत्वपूर्ण सेंसिटिव डेटा है वो एस फोर के पास पहुँच सकता है और वहाँ से ये डेटा रशिया तक जा सकता है। और रशिया इन डेटा का इस्तेमाल करके अपने एस फोर सिस्टमों को F-35 fighter एयरक्राफ्टों के खिलाफ या फिर अमेरिका के अन्य एयरक्राफ्टों के खिलाफ और मज़बूत बना सकेगा। हालाँकि केवल मात्र ये छोटा सा एस फोर भारत और अमेरिका के बीच में F-35 fighter एयरक्राफ्टों के डील को लेके बड़ा बाधा बने, ये भी अमेरिका नहीं चाहता है। दोस्तों, अमेरिका इसीलिए एस फोर को नेग्लेक्ट कर रहा है क्योंकि अमेरिका को भी पता है कि भारत कभी भी ऐसा काम नहीं करेगा जो भारत के किसी साथी देश के लिए या भारत के ऊपर भरोसा करने वाले देश के लिए नुकसानदायक हो। मतलब यहाँ पे दोस्तों, भारत जिस तरीके से न्यूट्रल है और जिस तरीके से सच्चाई के रास्ते पे चलता है, इससे अमेरिका को भी महसूस हो गया है कि भारत किसी भी कॉस्ट में F-35 एयरक्राफ्ट अगर हासिल करता है तो उसके डेटा रशिया को नहीं देगा और ना ही रशिया के एस फोर जैसे मिसाइलों के डेटा कभी अमेरिका को देगा। और कुछ स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए और कुछ शर्तों को रखते हुए अमेरिका भारत को F-35 जैसे एयरक्राफ्ट बेच सकता है। अब दोस्तों, अमेरिका भारत को F-35 एयरक्राफ्ट इसलिए बेचना चाहता है क्योंकि इंडो पैसिफिक में भारत ही अमेरिका के सबसे बड़ा एलाई है और भारत एक ऐसा देश है जो अगर भविष्य में चाइना और अमेरिका के बीच में कोई झड़प होता है या लड़ाई होता है तो उसमें अमेरिका को मदद कर सकता है। और भारत जितने बड़े मात्रा में अमेरिकी हथियारों का इस्तेमाल करेगा, उतना ही बड़े मात्रा में इन हथियारों को भारत में मेंटेन, ओवरहॉल और रिपेयर किया जा सकेगा, जिससे कि अगर साउथ चाइना सी या इंडो पैसिफिक कहीं पे भी अमेरिका और चाइना का कोई लड़ाई होता है तो अमेरिका अपने हथियारों को भारत भेज के रिपेयर भी कर सकेगा। इवन भारत में अगर इन एयरक्राफ्टों का इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से मौजूद हो तो अमेरिका शॉर्ट नोटिस में भी इन इंफ्रास्ट्रक्चर का इस्तेमाल करके चाइना के खिलाफ अपने रणनीति को मज़बूत कर सकेगा। दोस्तों, ऑलरेडी अमेरिका और भारत के बीच में कई तरीके के एग्रीमेंट हो चुका है, जिसके अंतर्गत अमेरिका भारत के फैसिलिटीज़ का इस्तेमाल करके अपने जहाज़ और एयरक्राफ्टों को रिपेयर, मेंटेन और रीआर्म्ड कर सकता है। और दोस्तों, इस तरीके के जो समझौता है वो तभी सफल होता है जब दोनों देशों के पास एक दूसरे के हथियारों को मेंटेन करना या रिपेयर करने का फैसिलिटीज़ मौजूद हो।
अगर दोस्तों फैसिलिटीज़ मौजूद ही ना हो तो इस तरीके का फैसिलिटी का कोई फ़ायदा नहीं है। जबकि दूसरी तरफ़ ये जो पार्लियामेंट के स्टैंडिंग कमेटी की तरफ़ से off the shelf fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने का बात कहा गया है, ये भी अमेरिका के लिए एक चिंता का विषय बन सकता है, क्योंकि अगर अमेरिका की तरफ़ से अपने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और लेटेस्ट एयरक्राफ्टों को नहीं दिया जाता है तो भारत एयरक्राफ्ट रशिया से भी खरीद सकता है। और दोस्तों, अमेरिका लगातार प्रयास कर रहा है कि किस तरीके से भारत को रशिया से दूर रखा जाए और ऐसे में अगर भारत और बड़े मात्रा में रशिया से हथियारों को परचेस करता है तो अमेरिका का ये सपना तो कभी पूरा होने वाला है नहीं। अब दोस्तों, इन सभी चीज़ों का अगर दूसरा पक्ष को देखा जाए तो भारत को भी state of the art fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्टों का आवश्यकता है। हालाँकि कुछ साल पहले indian air force के पूर्व एयर चीफ मार्शल की तरफ़ से अपने एक बयान में बताया गया था कि भारत ना किसी देश के साथ कोई फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को ज्वाइंटली डेवलप कर रहा है और ना ही किसी देश से कोई फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने जा रहा है। इवन दोस्तों, तब तो पूर्व एयर चीफ मार्शल की तरफ़ से यह भी बताया गया था कि भारत का पहला फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट स्वदेशी एएमसीए एयरक्राफ्ट ही होगा। हालाँकि दोस्तों, तब के बयान और अब के घटना के बीच में काफ़ी लंबे समय गुजर चुका है और कई सारे चीज़ बदल चुका है। यूक्रेन रशिया का लड़ाई शुरू हो चुका है और चाइना किसी भी वक्त ताइवान के साथ लड़ाई को शुरू कर सकता है। और दोस्तों, ऐसे कंडीशन में कोई बड़ा बात नहीं है कि चाइना लड़ाई को फैलाए और आस पड़ोस के अन्य देशों के ऊपर भी हमला करे। साल 2020 में जिस तरीके से चाइना भारत के क्षेत्र के अंदर घुसपैठ करने का प्रयास किया और उसके बाद जिस तरीके से चाइना को मुँह की खाना पड़ा, उससे भी चाइना खिसियाया हुआ है और अपने इस बेइज्जती का बदला लेने के लिए कभी भी चाइना किसी भी हरकत को अंजाम दे सकता है। दूसरी तरफ़ दोस्तों, इस दरमियान जो एएमसीए और अन्य एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन था, उसमें भी थोड़ा बहुत गड़बड़ी हो गया है और अब तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट भी करीब करीब दो साल डिले और तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को लेकर भी खबर आ रहा है कि शायद ये एक साल डिले हो चुका है। एएमसीए मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन को अब तक मेंटेन रखा गया है, लेकिन एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर यह अभी से नहीं कहा जा पा रहा है कि ये सही समय पे बन पाएगा कि नहीं, क्योंकि एयरक्राफ्टों के जो 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों का डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट है वो अब तक ना शुरू हो सका और ना ही किसी देश के साथ भारत बातचीत को Final कर सका। मतलब एएमसीए मार्क टू जैसे एयरक्राफ्टों का भी चार से पाँच साल डिले होना कोई बड़ा बात नहीं है। और दोस्तों, तब तक चाइना अपने बेड़े में बड़े मात्रा में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को शामिल कर लेगा और अब तो चाइना अपने खुद के बलबूते पे जेट इंजनों को भी जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों के लिए निर्माण कर रहा है। और चाइना इस इरादे में भी है कि पाकिस्तान को भी ऐसे एयरक्राफ्टों से लैस किया जाए ताकि भारत के ऊपर दोहरा प्रेशर दिया जा सके। और दोस्तों, ऐसे में कई सारे थिंक टैंक की तरफ़ से भी पहले कहा जा चुका है कि भारत को चाइना को काउंटर करने के लिए मतलब चाइना के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट और खतरनाक मंसूबे को काउंटर करने के लिए अमेरिका से F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहिए ताकि एएमसीएस से पहले ही भारत के पास फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट हो जाए और एयरफोर्स के टेक्नोलॉजी के मामले में भारत चाइना से आगे हो। दूसरी तरफ़ दोस्तों, अगर देखा जाए तो क्वाड का भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके पास F-35 fighter aircraft नहीं है। अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया तीनों ही F-35 इस्तेमाल करते हैं और ऐसे में पहले से ही अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि क्वाड के गठबंधन के तहत भारत F-35 fighter एयरक्राफ्टों को हासिल करेगा। और अगर अमेरिका की तरफ़ से कोई बड़ा शर्त नहीं रखा जाता है तो ये खबर बाहर आने के बाद अब माना जा रहा है कि एक तरीके से भारत के लिए F-35 fighter aircraft confirm है।